सीमा हैदर के भारत आने की खबरों के बीच कराची में रात के घने अंधेरे में हिंदुओं का डेढ़ सौ साल पुराना मंदिर गिरा दिया गया। इसके अलावा सिंध प्रांत में एक और मंदिर पर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया गया। इतना ही नहीं, सिंध में करीब तीस हिंदुओं को बंधक भी बना लिया गया। सीमा हैदर भी सिंध प्रांत की राजधानी कराची की रहने वाली है। वह सचिन नाम के एक भारतीय युवक के प्रेम में पाकिस्तान से अपने चार बच्चों के साथ भारत आई थी। पाकिस्तान से पहले संयुक्त अरब अमीरात, बाद में नेपाल के रास्ते भारत में घुसपैठ की थी। उसके भारत आने के बाद पाकिस्तानी हिंदुओं को कट्टरपंथियों ने अंजाम भुगतने की धमकी दी थी। कट्टरपंथियों ने कहा था कि अगर सीमा हैदर को भारत ने वापस नहीं किया तो पाकिस्तान में हिंदुओं मंदिर पर हमले किए जाएंगे। ऐसे में कराची के सोल्जर बाजार इलाके में मौजूद मरी माता मंदिर को गिराने की घटना का कनेक्शन भी सीमा हैदर की भारत में घुसपैठ से जोड़ा जा रहा है। आपको बता दें, सीमा हैदर के भारत आने के बाद धमकी देने वाले पाकिस्तानी डाकुओं ने एक और हिंदू मंदिर पर रॉकेट लॉन्चर दागे। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया कि डकैतों के एक गिरोह ने रविवार तड़के सिंध के काशमोर में हिंदू समुदाय के सदस्यों के एक पूजा स्थल पर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया गया। हमलावरों ने गोसपुर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले एक मंदिर और आसपास के हिंदुओं के घरों पर भी हमला किया। उन्होंने अंधाधुंध गोलीबारी कर हिंदू समुदाय के दहशत फैलाने की कोशिश की। मामला इतना बड़ा था कि काशमोर कंदकोट के एसएसपी इरफान सेमो ने नेतृत्व में एक पुलिस टीम को घटनास्थल पर पहुंचाना पड़ा। पुलिस अधिकारियों ने कहा कि डकैतों ने पूजा स्थल पर रॉकेट लॉन्चर दागे, जो हमले के दौरान बंद था। उन्होंने कहा कि इस मंदिर का संचालन बागड़ी समुदाय करता था। हमले के बाद संदिग्ध घटनास्थल से भाग गए। पुलिस इलाके में तलाशी अभियान चला रही है। एसएसपी सैमो ने अंदेशा जताया है कि हमले में आठ से नौ बंदूकधारी शामिल थे, जिन्हें वे नदी क्षेत्रों में ट्रैक कर रहे थे। इसी बीच बागरी समुदाय के सदस्य डॉक्टर सुरेश ने कहा कि डकैतों के फायर किए गए लॉन्चरों मंदिर में फटे नहीं, इससे कोई जानमाल की हानि नहीं हुई। उन्होंने पुलिस से हिंदू समुदाय की सुरक्षा का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि इस घटना से स्थानीय निवासियों में दहशत है, जिसके बाद वहां पर पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है और मामले की जांच की जा रही है। वहीं आपको बता दें, पाकिस्तान के कराची में चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती कर दी गई है और हमलावरों की जांच की जा रही है। आखिर किस वजह से ये हमला किया गया, क्या मकसद था, इन सब की जांच वहां की एजेंसियां कर रही हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।